हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस क्लास से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारा INTEGUMENTARY SYSTEM। ठीक है, तो नेक्स्ट जो जीआई के बाद और एंडो के बाद जो सीरीज़ आती है वो INTEGUMENTARY SYSTEM की आती है। तो देखते हैं कौन-कौन से और कितने क्वेश्चन हमसे इस टॉपिक में पूछते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं। पहला question, question number 433, a nurse is preparing to give a client tepid bath. एक नर्स एक व्यक्ति को टेपिड बाथ देने जा रही है using bath thermometer to test the water temperature and uses a bath thermometer to test the water temperature. Tepid bath देना है मरीज को और वो बाथ थर्मामीटर से पानी का तापमान नाप रही है। What is the acceptable temperature range for tepid bath? Tepid bath के लिए पानी का तापमान कितना होना चाहिए? सीधे तौर पे याद रखना, टेपिड बाथ के लिए उतना ही तापमान होना चाहिए जितना हमारे शरीर का होता है, वो है 98 से 100 डिग्री फ़ारेनहाइट। आंसर जाएगा टेपिड बाथ कितने से कितना, 98 से 100 डिग्री फ़ारेनहाइट। ठीक है, सेम बॉडी टेम्परेचर। नेक्स्ट बढ़ते हैं। Next question, question number 434, a health care provider orders application of warm soak to an warm soak to an IV site that is infiltrated. मान लीजिए किसी व्यक्ति के हाथ में कैनुला लगा हुआ था और वो कैनुला वेन से हट गया है और अब जो सारा फ्लूइड है वो बाहर निकल चुका है, इसी को कहते हैं इनफिल्ट्रेशन। फिर उसका हाथ में पूरी स्वेलिंग देखने को मिलेगी, इसको कहते हैं इनफिल्ट्रेशन। तो जब भी ऐसा होता है कि कैनुला आउट हो जाए और सारा फ्लूइड बाहर आ जाए, डॉक्टर एक चीज़ ऑर्डर करते हैं। डॉक्टर कहते हैं कि वहाँ पर वार्म कंप्रेस लगाओ, वार्म कंप्रेशन लगाओ। तो इस क्वेश्चन में वो कह रहा है कि किसी व्यक्ति को वार्म कंप्रेशन के लिए बोला गया है उस जगह पे जहाँ पर इनफिल्ट्रेशन हुआ है, ठीक है, उस जगह पे लगाने के लिए। तो क्या सिद्धांत काम करेगा, नर्स क्या सोचेगी कि इस वार्म कंप्रेशन में मान लीजिए मैंने ये कोई गर्म सी चीज़ लगा दी है, इससे जो गर्माहट इस व्यक्ति के हाथ में जा रही है वो किस मेथड के द्वारा जा रही है। ठीक है, अगर मैं इसे यहाँ पे लगाता हूँ तो याद रखना बच्चे ये चार होते हैं। सबसे पहले मान लीजिए आपने एक गर्म रॉड को पकड़ लिया, जैसे ही आपने उस गर्म रॉड को पकड़ा उस गर्म रॉड से आपका हाथ जल जाएगा, यानी वहाँ से हीट आपके हाथ में जाएगी। तो जब भी डायरेक्ट कांटेक्ट से हीट ट्रांसफ़र होता है उसे कहा जाता है रेडिएशन, क्या सॉरी सो सॉरी उसे कहा जाता है कंडक्शन। क्या कहते हैं? कंडक्शन। जब डायरेक्ट हीट ट्रांसफ़र होती है, समझ रहे हो, डायरेक्ट कांटेक्ट में कंडक्शन। जब मान लीजिए आपने कमरे का फैन खोल दिया और जैसे ही हवा चारों तरफ घूमी आपका कमरा ठंडा हो जाए, उसको कहते हैं कन्वेक्शन। यानी एयर से बाय एयर, एयर से अगर मूवमेंट हो रहा है हीट का तो उसे कहते हैं कन्वेक्शन। ठीक है, convection is transfer of heat by air, heat का ट्रांसफ़र होना एयर के द्वारा, उसको कहते हैं कन्वेक्शन। और डायरेक्ट किसी चीज़ को पकड़कर हीट का ट्रांसफ़र होना उसे कहते हैं कंडक्शन। अब मान लीजिए इधर सामने आपके पहाड़ियाँ हैं और आप यहाँ पर खड़े हो और उन पहाड़ियों से जो वेव आ रही है उनसे आपके क्या हो रहा है, हीट लॉस हो रहा है, इसको कहते हैं रेडिएशन। इसको क्या कहते हैं, रेडिएशन। ठीक है, इसमें भी इनडायरेक्ट कांटेक्ट होता है हीट का, रेडिएशन। और एक होता है इवेपोरेशन। मान लीजिए आपके शरीर में काफ़ी ज़्यादा पसीना है और वो पसीना जब धूप में सूखता है तो उससे हीट लॉस होती है, तो आपका पसीने का वेपर बन के उड़ जाना क्या कहलाता है, इवेपोरेशन। तो ये चार टर्म नहीं भूलिएगा। डायरेक्ट कांटेक्ट, गर्म रॉड को पकड़ के आपका हाथ गर्म हो जाए, कंडक्शन। आपने कमरे का फैन खोला, उससे हीट ट्रांसफ़र हो, एयर के थ्रू हीट का ट्रांसफ़र होना कन्वेक्शन। रेडिएशन क्या होता है, जो यूवी रेज वगैरह होती है, रेज के थ्रू आपका हीट लॉस होना, यानी कि आप किसी ठंडी दीवार के सामने खड़े हो और आपका हीट लॉस हो रहा है, उसे कहते हैं रेडिएशन। इसीलिए बड़े बुजुर्ग हमें कहते थे कि दीवार के पास नहीं सोना चाहिए, वरना रात को सर्दी सर्दी लग जाती है, ठंड लग जाती है, क्योंकि हीट लॉस होता है अगर दीवार ठंडी है तो रेडिएशन के द्वारा। और लास्ट, अगर पसीना है वो इवेपोरेट हो रहा है तो किसके द्वारा हीट लॉस होगा, इवेपोरेशन के द्वारा। एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि छोटे बच्चों में सबसे ज़्यादा हीट लॉस किसके द्वारा होती है, रेडिएशन के द्वारा। इसीलिए छोटे बच्चों को टोपी पहनानी ज़रूरी होती है, क्योंकि अगर आप उनको टोपी पहना दोगे तो उनके सर से वेव्स के थ्रू हीट लॉस नहीं होगा। ठीक है, तो इसीलिए बच्चे को कैप पहना के रखते हैं। तो आप मुझे बताओ, इनफिल्ट्रेशन वाले हाथ में जब उसका गर्म सी चीज़ लगाई होगी तो किसके थ्रू हीट ट्रांसफ़र हुआ होगा, कंडक्शन। किसके थ्रू, कंडक्शन। ठीक है, क्योंकि डायरेक्ट कांटेक्ट है ना, इसलिए डायरेक्ट कांटेक्ट जब भी होता है तो conduction. Next question number 435। A nurse is caring for a client who is admitted to the hospital for medical management of heart failure. एक व्यक्ति को हार्ट फेलियर है जिसकी वजह से उसको सीवियर पेरिफेरल एडिमा हो गया है, पूरे हाथ पाँव में सूजन आ गई है हार्ट फेलियर की वजह से। क्या लक्षण देखेंगे? Which clinical indicator associated with unresolved severe peripheral oedema should the nurse assess the client? Peripheral जो हाथ पाँव में उसकी सूजन आ रही है उस वजह से उस व्यक्ति में क्या हो सकता है? तो व्यक्ति को हार्ट फेलियर था, उसकी वजह से पूरे हाथ पाँव में व्यक्ति के सूजन है, सीवियर पेरिफेरल एडिमा है, तो व्यक्ति को क्या हो सकता है? मेरी बात सुनो, जब भी किसी जगह में एडिमा होता है ना जब भी किसी जगह में सूजन होती है तो उस जगह में प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं पहुंच पाती है, और जब प्रॉपर ब्लड सप्लाई उस जगह में नहीं पहुंच पाएगी तो उस जगह को ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, और जब उस जगह को ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो व्यक्ति को हो जाएगा टिश्यू इस्चीमिया, यानी उस जगह की सेल्स बिना ऑक्सीजन के डाई करने लग जाएंगी, मरने लग जाएंगी और ज़्यादा स्थिति खराब हो जाएगी। याद रखना, अडीमा जहाँ पर भी होगा उस जगह पर ब्लड सप्लाई अच्छे से नहीं होगा तो ऑक्सीजन नहीं मिलेगा, व्यक्ति को टिश्यू इस्चीमिया हो जाएगा। इसलिए जो उसे पेरिफेरल अडीमा है वो लीड कर रहा है टिश्यू इस्चीमिया को, ठीक है। वहाँ की सेल्स की डेथ हो रही है क्योंकि उनको ऑक्सीजन नहीं मिल रही है। चलिए next, next question number 436, A nurse is assessing a client with diagnosis of psoriasis. एक व्यक्ति को सोरियोसिस नाम की बीमारी है। विच साइन एंड सिम्टम या clinical finding should the nurse observe. Psoriasis में कौन कौन से लक्षण देखने को मिलते हैं बच्चे? यहाँ पर देखिए, आप एक बार डायग्राम देखिए, यहाँ देखिए ऐसे ड्राई स्केल्स हो जाते हैं आपके एल्बो में, ठीक है, जॉइंट्स में, नी में, स्काल्प में, इस तरीके के ड्राई स्केली लीजन्स हो जाते हैं। आप देख पा रहे होंगे किस तरीके से यहाँ पे देखिए एल्बो में हो रखा है, ठीक है। तो इसे कहते हैं सोरियोसिस। अब देखते हैं कौन-कौन से लक्षण वहाँ पर लिखे हुए हैं। तो सोरियोसिस में उस व्यक्ति को क्या हो जाएगा, स्केली लीजन्स, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार याद है। सोरियोसिस में स्केली लीजन्स होते हैं, प्रूरिटिक लीजन्स, बहुत ज़्यादा खुजली होती है इन लीजन्स में, और रेडेंड पेप्यूल्स लाल रंग के होते हैं, बिल्कुल बहुत ज़्यादा खुजली होती है और स्केली लीजन्स होते हैं। मैंने आपको डायग्राम दिखा दिया, आप रिलेट कर पा रहे होंगे। तो सोरियासिस के ये तीन लक्षण याद रखना, एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। Next question number 437, a client with psoriasis ask the nurse what can help this condition. एक व्यक्ति जिसे सोरियोसिस है वो नर्स से पूछता है कि मेरी ये जो कंडीशन है वो कैसे ठीक हो सकती है। What should the nurse include in teaching plan the client. Nurse client को क्या बताएगी? मेरी बात सुनिए बच्चे, जहाँ पर सोरियोसिस होता है ना हाथ में, उस जगह पे क्या किया जाता है, स्टीरॉयड सप्लाई किया जाता है, उस जगह पे स्टीरॉइड्स लगाया जाता है, और स्टीरॉइड्स लगाने के बाद उसके बाहर से वहाँ पर एक पन्नी बांध दी जाती है, एक प्लास्टिक बांध दिया जाता है टाइटली, और पूरी रात उस पन्नी को वहाँ पर रखा जाता है। मैं आपको इमेज दिखाता हूँ, देखो कैसे वहाँ पर स्टीरॉयड लगाने के बाद पन्नी पूरी बांध दी जाती है, कोई एक प्लास्टिक रैप कर दिया जाता है चारों तरफ से उस लीजन्स में। देखिए ये देखिए, जैसे वहाँ पर स्टीरॉइड्स लगाया, उसके बाद इस तरीके से टाइटली प्लास्टिक रैप कर देते हैं हम, ठीक है। इस लेडी का देखिए यहाँ पर किया हुआ है, और फिर इसको रात भर ऐसे ही रहने देंगे, ठीक है। तो सोरियोसिस के लिए हम क्या करेंगे, स्टीरॉइड्स लगा के प्लास्टिक से रैप कर देंगे उस जगह को। तो यहाँ पर आंसर क्या चले जाएगा, नर्स क्या बताएगी पेशेंट को कि टॉपिकल एप्लीकेशन ऑफ स्टीरॉइड्स, ऊपर से स्टीरॉइड्स लगाए जाते हैं और उसके बाद प्लास्टिक रैप कर दिया जाता है। ये बात भी यहाँ पर याद रख लीजिएगा, ठीक है। लेकिन स्टीरॉइड्स लगाया जाता है ऊपर से, यही इसका राइट आंसर होगा। Next नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 438। ये क्या कह रहा है, a nurse is caring for a client with scabies. एक व्यक्ति को स्कैबीज है, नर्स उसको केयर दे रही है। Which information about the scabies should the nurse consider when planning care for the client. क्या चीज़ नर्स ध्यान रखेगी इस व्यक्ति को केयर देते समय? ये बात ध्यान रखेगी कि स्कैबीज बच्चे बहुत ज़्यादा फैलता है, याद रखना। अगर किसी एक व्यक्ति को स्कैबीज है तो उससे दूसरे व्यक्ति को बहुत ज़्यादा फैलता है। इसीलिए काफ़ी बार क्वेश्चन में पूछा जाता है कि स्कैबीज कैसी बीमारी है, हाईली कंटेजियस, बहुत ज़्यादा कंटेजियस होती है, एक व्यक्ति से दूसरी व्यक्ति में बहुत ज़्यादा फैलती है। और स्कैबीज किसके द्वारा फैलती है? इच माइट। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है। इच माइट के द्वारा फैलती है स्कैबीज। मैं आपको डायग्राम दिखाता हूँ। डायग्राम देखने से पहले एक बात देख लीजिए बच्चे की इच माइट का दूसरा नाम क्या है? सार्कोप्ट्स स्कैबी, ठीक है, ये याद रखना। सार्कोप्ट्स स्कैबी भी कहा जाता है इच माइट को, जिससे क्या होता है, स्कैबीज होता है। देखिए डायग्राम देखो बच्चे, ये तो है इच माइट, देखो ये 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 पता है बुरोज बनाती है, आपने सुना होगा, ये स्किन के नीचे सुरंग जैसी बनाती है और वहाँ अपने अंडे देती है। याद रखना, बुरोज अंडर द स्किन कौन बनाता है? इच माइट, ये क्वेश्चन भी आता है। और वहीं पर अपने अंडे देती है और पेशेंट को बहुत ज़्यादा खुजली होती है उस जगह में, ठीक है। और याद रखना ये डायरेक्ट कांटेक्ट से फैलता है, इसलिए हाईली कंटेजियस होता है। ये देखिए इच माइट के डायग्राम देख लीजिए कैसा है, ये सारा इच माइट के डायग्राम से। नेक्स्ट, इसके रैसेस देखिए किस तरीके से होते हैं, इस तरीके से। तो स्कैबीज के रैसेस इस तरीके से, मैंने आपको सोरियोसिस के रैसेस भी दिखाए थे, ये स्कैबीज के रैसेस हैं, ठीक है। इच माइट से होता है, ध्यान रखना। स्किन के नीचे बुरोज बनाता है, याद रखना, वहीं अपने एग्स देता है और बहुत प्यूरिटिक होता है और बहुत ज़्यादा कंटेजियस होता है, फैलता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? स्कैबीज हाईली कंटेजियस होता है, ठीक है। चलिए next question number 439, a nurse is caring for a client with the diagnosis of pemphigus vulgaris. एक व्यक्ति को पेम्फिगस वल्गैरिस है, which expected response does the nurse need to address the client plan of care. तो ये बताइए कि कौन सी रिस्पॉन्स है does the nurse need to address the client plan of care. मुझे बताइए बच्चे पेम्फिगस वल्गैरिस क्या होता है? ये भी स्किन लीजन्स होते हैं आपकी। ये देखिए बच्चे बहुत सीरियस डिजीज़ होती है। इसमें क्या होता है, स्किन में ऐसे बड़े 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 ब्लिस्टर्स बन जाते हैं और उनके अंदर भर जाता है पानी, फ्लूइड फिल्ड ब्लिस्टर्स बन जाते हैं व्यक्तियों में। जब तक वो एक सेंटीमीटर से कम होते हैं ना बच्चे, छोटे छोटे, हम उनको कहते हैं वेसिकल्स।
हम उनको कहते हैं वेसिकल्स, और वो छोटे छोटे होते हैं, उनके अंदर पानी होता है, ठीक है। जब वो एक सेंटीमीटर से बड़े हो जाते हैं तब हम उनको कहते हैं बुले। हम उन्हें क्या कहते हैं, अब हम उन्हें कहने लग जाते हैं बुले। तो याद रखना पेम्फिगस वल्गैरिस में क्या होता है, स्किन में वे क्या होते हैं, फ्लूइड फिल्ड वेसिकल्स, ऐसे बड़े बड़े फफोले होंगे और उसके अंदर पानी भरा होगा। जब वो एक सेंटीमीटर से कम होंगे तो उसे हम कहते हैं वेसिकल। जब उनका साइज एक सेंटीमीटर से ज़्यादा हो जाएगा तो हम उसी को बोलने लग जाते हैं बुले, ठीक है। और बाद में ये वेसिकल्स फटते हैं और उसके बाद परमानेंट स्कार वहाँ पर पड़ जाता है। देखो मैं आपको इमेज दिखाता हूँ, ये देखो बच्चे, ये वेसिकल्स है और इनके अंदर फ्लूइड भरा हुआ है, ये है पेम्फिगस वल्गैरिस। और बाद में देखिए बच्चे, जब ये ब्लिस्टर रप्चर होते हैं तो उसके बाद पेशेंट की कंडीशन कैसे हो जाती है, पूरे यहाँ पर आपको पिगमेंटेशन होते हुए नज़र आएगी। तो याद रखना फ्लूइड फिल्ड ब्लिस्टर्स किस डिजीज़ में होते हैं, पंफ पम्फिगस वल्गैरिस, ठीक है। तो वो क्वेश्चन पूछता है आपसे, क्वेश्चन आपसे पूछेगा fluid filled fluid filled blisters किस डिजीज़ में होते हैं, डायरेक्ट आंसर क्या जाएगा, पम्फिगस पम्फिगस वल्गैरिस, ठीक है। चलिए स्किन लीजन्स होते हैं, याद रखना। Next question number 440, a nurse is interviewing a client with the diagnosis of systemic lupus erythematosus. एक व्यक्ति को एस एल ई है, systemic lupus erythematosus. Which common response to this disease can the nurse expect the client to exhibit? क्या लक्षण नजर आएंगे अगर किसी व्यक्ति को एस एल ई है तो? याद रखना बच्चे, दो ही चीज़ होती है, एक तो उस व्यक्ति को जॉइंट्स में पेन होगा, अर्थराइटिस होगा, जॉइंट्स का इन्फ्लामेशन होगा, और दूसरा बटरफ्लाई रैश होता है। तो दो ही होगा आंसर। पहला होगा बटरफ्लाई रैश होता है, एस एल ई में बहुत फेमस क्वेश्चन है कि एस एल ई में क्या होता है, बटरफ्लाई रैश। और दूसरा जो व्यक्ति के जॉइंट्स है ना, उनका इन्फ्लामेशन होता है, व्यक्ति को अर्थराइटिस होता है। इमेज देखिए तब आपको समझ में आएगा। पर बच्चे ये याद रखना कि एस एल ई किसकी डिजीज़ होती है, कनेक्टिव टिश्यू की। जो हमारी बॉडी का कनेक्टिव टिश्यू है ना, उसकी बीमारी होती है। और इसमें सबसे बड़ा क्वेश्चन बटरफ्लाई रैश और अर्थराइटिस ही होता है। इमेज देखते हैं, ये देखो बच्चे, इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे बटरफ्लाई रैश देखने को मिलता है। चीक्स पे ऐसा लगता है जैसे रैशेस बटरफ्लाई के शेप में हो। और दूसरा यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जॉइंट्स का इन्फ्लामेशन हो जाता है एस एल ई में, जिसे अर्थराइटिस कहते हैं। तो ये दो सबसे ज़्यादा कॉमन साइन एंड सिम्टम पूछे जाते हैं, अर्थराइटिस एंड बटरफ्लाई रैश। यहाँ पर देखिए, इस लेडी का देखिए, इसे कहते हैं बटरफ्लाई रैश। और किस डिजीज़ में होता है, S L E, systemic lupus erythematosus. Next, तो देख लीजिए butterfly rash and inflammation of joints.
Question number 441, a nurse is providing counselling to a client with the diagnosis of systemic lupus erythematosus. एक व्यक्ति को सिस्टमिक ल्यूपस एरिथ्रोमेटोसिस है। What recommendation are essential for the nurse to include? Nurse क्या क्या उस व्यक्ति को बताएगी? तीन चीज़ें। एक तो उस व्यक्ति को ज़्यादा खिलाओ विटामिन सी, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कोलेजन बने। ये क्वेश्चन भी आता है कि विटामिन सी व्यक्ति में कोलेजन बनने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। दूसरा, उस व्यक्ति का तापमान डेली चेक करो, डेली टेम्परेचर चेक करो। अगर उसको फीवर वगैरह आ रहा है तो समझ जाओ उसकी स्थिति और ख़राब हो रही है। और तीसरा, उसको रेस्ट एंड एक्टिविटी के लिए बोलो, क्योंकि आप लगातार व्यक्ति एक्टिविटी करेगा तो बहुत ज़्यादा थक जाएगा, ठीक है। तो थकावट से बचाने के लिए व्यक्ति को रेस्ट और एक्टिविटी करने के लिए बोलो। व्यक्ति का तापमान डेली लो और व्यक्ति को ऐसा बोलो कि ऐसा खाना खाए जिसमें विटामिन सी बहुत ज़्यादा हो, क्योंकि ये कनेक्टिव टिश्यू का डिजीज़ है, ठीक है। तो कोलेजन का निर्माण होगा इससे। तो ये तीन आप एडवाइस दोगे उस व्यक्ति को जिसको एस एल ई है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। Question number 442, a client newly diagnosed with scleroderma. एक व्यक्ति को अभी अभी स्क्लेरोडर्मा का डायग्नोसिस हुआ है। Why, where did I get this from? Patient पूछता है कि मुझे स्क्लेरोडर्मा कहाँ से हुआ। The nurse best response is although no cause has been determined for scleroderma, it is thought to be result of. तो नर्स क्या बताएगी कि जिस भी व्यक्ति को स्क्लेरोडर्मा नाम की बीमारी होती है वो कैसे होती है। याद रखना बच्चे, स्क्लेरोडर्मा नाम की बीमारी ऑटो इम्यून होती है, खुद की बॉडी खुद की सेल्स को डैमेज करती है। इमेज देख लीजिए स्क्लेरोडर्मा होता क्या है। तो ये देखिए, ये होता है स्क्लेरोडर्मा बच्चे। Tightening of skin, bluish discoloration of finger toes in cold pigmentation, उनका हाइपोपिगमेंटेशन हो जाना और फिंगर पिट में अल्सर्स का बन जाना। ये देखिए अल्सर्स बने हुए हैं, ब्लूइश डिस्कलरेशन हो गया है, हाइपोपिगमेंटेशन हो गया है, इसे कहते हैं स्क्लेरोडर्मा। ये देखिए इस तरीके से इसे स्क्लेरोडर्मा कहते हैं बच्चे, ठीक है। तो स्क्लेरोडर्मा का आज के बाद वो पूछेगा क्या कारण है, ऑटो इम्यून है ना, ऑटो इम्यूनिटी इसका कारण है। चलिए next question number 443, our nurse is assessing a client with the diagnosis of scleroderma. एक व्यक्ति को scleroderma for sign of crust. बच्चे स्क्लेरोडर्मा में क्रस्ट साइन दिखते हैं, अभी मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। C R E S T, C से क्या होता है, आर से क्या होता है, ई से क्या होता है, एस से क्या होता है और टी से क्या होता है। आपको इतना याद रखना है कि क्रस्ट किस में देखा जाता है, स्क्लेरोडर्मा में। तो ये कह रहा है what sign symptom should the nurse expect to identify, इनमें से कौन से लक्षण देखने को मिलेंगे। तो याद रखना इसोफेजियल रिफ्लेक्स देखने को मिलता है, स्पाइडर लाइक हिमेंजियोमा देखने को मिलता है और एपिसोडिक ब्लांचिंग ऑफ फिंगर्स देखने को मिलता है स्क्लेरोडर्मा में। अब देखते हैं ये क्रस्ट के फुल फॉर्म है क्या, तभी हमें ये ऑप्शन समझ में आएंगे।
तो बच्चे यहाँ पर देखिए क्रस्ट मतलब क्या होता है, सी से होता है कैल्सिनोसिस, यानी कि calcium deposit in the organ, organs में कैल्शियम का डिपोजिशन होना कैल्सिनोसिस होता है सी से। क्रस्ट में आर से होता है रेनॉड फिनोमिना, यानी कि जब ठंड लगेगी तो हाथ बिल्कुल सिकुड़ जाते हैं, हाथ के वेसल्स, और हाथ को सप्लाई नहीं होती है ब्लड की। Spasm of blood supply in response to cold और स्ट्रेस, आर से क्या हो जाएगा रेनॉड फिनोमिना। ई से क्या हो जाएगा oesophageal dysfunction, acid reflux and decrease in motility of oesophagus. S से क्या हो जाएगा स्क्लेरोडैक्टाइलिटी, यानी thickening and tightening of skin on the finger and hands, hand और फिंगर्स में स्किन थिक हो जाएगी और टाइट हो जाएगी, उसको कहते हैं स्क्लेरोडैक्टाइली। और लास्ट है टी से टेलेंगेटियासिस, यानी dilation of capillaries causing red marks on surface of skin, ठीक है, कैपिलरीज का डायलेशन। तो ये क्रस्ट सिंड्रोम किस में देखने को मिलता है, स्क्लेरोडर्मा में। अब देखना इस क्रस्ट सिंड्रोम में से ही वहाँ पर ऑप्शन है, एक तो इसोफेजियल डिसफंक्शन है और एक तो हैंड का है tightening of the skin and finger, और एक ही है dilation of capillaries is causing red marks on surface of skin. अब देखते हैं क्वेश्चन, तो कौन कौन सा ऑप्शन सही है। क्रस्ट सिंड्रोम में क्या क्या आ रहा है, oesophageal reflux disorder, spider like haemangioma जिसे टेलेंगेटियासिस भी कहते हैं, और एपिसोडिक ब्लांचिंग ऑफ फिंगर्स। तो ये तीन हो जाएंगे क्रस्ट सिंड्रोम के अंदर। नेक्स्ट।